मेंієंस्ट को सेन हमार Daisy बॉल्ट मैंन और ब्लाशोभ ब्लेव काल थो यहां पे क्या होता है सबसे पहले ह chili क् significa करते हैं एक वेर फंक्षन यहाँ सअय और आषटी के रेस्पेक्ट में पोजिशन टाइम के respect में, फिर सबसे सुरुवात में जो उसको माना गया कि सबसे first में density function लिया गया है, suppose करके मान करके कि इसको n के n से represent करके, n और r position और time के respect में लिया गया है density density function जहां पे कि n हमारा है number of particles per unit volume r है हमारा position vector और t है हमारा time n हो गया हमारा n, r t और हम यहाँ पे यह भी लिख सकते हैं कि r जो होता है हमारा coordinate system में x और y और z तीनों position में जा सकता है तो एक तरह से यह भी लिख सकते r के जिगा पे x, y, z तो यह हो गया density vector क्या हो गया हमारा n, x, y, z और t, तीन हो गया तो एक, दो, तीन, चार यह हमारा चार variable में यह बट गया तो हम बोल सकते कि यह चार independent variable पे depend करता है these four variables some properties are not satisfied due to इसका कहाने का मतलब है कि इस properties में इतना variables में से कुछ चीज़ें ऐसे आया जो कि satisfied नहीं होने लगा जैसे कि हमारा fluid equation और बगएर सब इससे satisfied नहीं हुआ तब इनको लगा कि इसमें कुछ कमी है फिर एक scientist आया Maxwell उसने हलका सा इनके equation में change किया Maxwell ने क्या बोला उसने change किया distribution function दिया distribution function F इसको हम लोग F से represent करते हैं तो उसने क्या बोला कि R और T के साथ साथ हमारा V भी होना चाहिए velocity होना चाहिए तो R हम तीन position में लिख सकते X Y Z में तो velocity भी हमारा तीन में जाएगा VX VY और VZ तो यहां पे तीन तीन छे तीन तीन छे एक साथ तो इसके पास अब जो बन गया 7 variable हो गया 7 independent variable क्लिए clear है फिर volts में state that the distribution function changes with respect to time उसने फिर इसको derivation किया differentiate किया कितने with respect to time तो यह पूरा हो गया collision जो हो रहा है collision का derivative और यह time का derivative यह है X का derivative यह chain rule है DX upon dt फिर Y का फिर Y के अपॉन जड़ जड़ के अपॉन फिर VB के अपॉन VY के अपॉन और Z जड़ के अपॉन तो हम लोग इसको अलग-अलग कर दिये X वाले को अलग कर दिये और Z वाले को X वाले को अलग कर दिये और यह T वाले का अलग कर दिये X Y Z अलग हो गया T हमारा अलग हो गया और यहां भी यह V X V Y और V Z एक साथ आ गया और V Y जो T के रेस्पेक्ट में है अलग हो गया तो हमको पता है यहां पे DX upon D T जो होता है वो velocity होता है और यहां पे DV upon D T जो होता है वो acceleration होता है कि अगर X Y Z पे तीनों पे है तो तीनों को अलग कर दिया और A वाला भी हम लोग तीनों को अलग कर दिये यह हो गया velocity of a single particle और यह हो गया हमारा acceleration of a single particle अब क्या करना है कि इसके जगा पे put कर देना यहां पे यह वाला function था तो इसको क्या करना है पुट कर देना है यहां पे यहां पे V वाला function है और यहां पे A वाला function है तो यहां पे क्या क्या कर दिये V वाले को और यहां पे A वाले को यहां से भी F निकाल लेंगे यहां से भी F निकाल लेंगे यहां से F निकाल लिए यहां से भी F अब इसको हम लोग gradient बोलते हैं X वाले का gradient हो गया और यह किसका हो गया velocity का gradient हो गया जिसको delta upon delta भी लिख सकते हैं This is the gradient of velocity space और यह हो गया हमारा position space Put these values in above equation यह दोनों value क्या करना है इसमें put कर देना है यहाँ पे del के जगह पे del लिख देना है फिर यह equation हमारा आगया del upon delta velocity और gradient f plus f upon m यहाँ पे जो a आने वाला है उस acceleration वरावर क्या होता है force upon mass f upon m कर दिया df upon dt यही हमारा जो होता है यह बोल्ट्समें equation यह ठीक है This is the fundamental equation which satisfied the function f यह satisfied कर रहा है velocity और r और t का this equation is called voltsman equation फिर क्या देखा गया कि plasma में उसका mass बहुत छोटा होता है small होता है और gravitational force अगर नहीं होता है तो उसके पास दो ही force होगा अगर charge है हमारे पास तो electric force भी होगा घूमने के कारण magnetic force भी होगा तो em force ही उसके लिए एक responsible रहा कि वहाँ पे क्या force लग रहा है तो electric force लग रहा है और magnetic force लग रहा है electric और magnetic वाले में ये 12 में भी lorange force होता है lorange force वो force क्या होता है qe plus qv cross b qe होगा यहाँ से अगर हम इसको divide करें तो q होगा electric force और qv cross b होगा हमारा magnetic force दोनों combine होगा तो ये बन गया lorange force इस f के जगा पे इस का मान put कर देंगे तो हमारा equation क्या बन जाएगा अगर उसके जगा पे रख देंगे तो putting the value of f in boltsman equation उस equation में रख देना है इस का मान यहाँ पे रख देना है यहाँ पे f के जगा पे इस का मान रख देना है f का मान तो यहाँ पे क्या हो जाएगा f के जगा पे q e plus v cross v यह और इसी को हम लोग बोलते हैं boltsman kinetic for plasma plasma के लिए जो boltsman का जो equation आया यही आया clear है यहाँ तक फिर इसमें थोड़ा बहुत problem create होने लगा कि कुछ चीजें ऐसे ऐसे चीजें आया plasma में जो कि satisfied नहीं होने लगा तो उस timing में यह blastob आया blastob ने क्या देखा कि जब वो बहुत ज़्यादा गर्म है तो जब collision करता है the plasma is very hot plasma अगर गर्म है और अगर वो collision भी करता है तो उसका जो function होता है का होगा वो हो जाएगा 0 इसका मतलब यह वाले function को हो गया 0 बाग इतना बराबर 0 कर दिया गया यहाँ पर df पॉंट डीटी यह लिख करके 0 करा दिया तो इसको उसने नाम दिया कि यह है हमारा velocity का equation clear है thank you